है तो वच्चों कैसे क्या सभी उमिड़ेंज तो हमने जैसा कि आपको पता है आपके पार्ट थड के लिए युनिट ठड शुरू किती जिसका नाम था कार्वो भाइड्रेड्ट तो इसमें आज हम आप मारा चोथा लेक्टर लेकर आये हैं हम क्या पढ़ रहे थे पिछले ल सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो इसको हम बहुत जादा पढ़ते हैं तो हम देखते हैं ग्लुकोज है इसके लाबा एक और फेमस मोनो सब्सक्राइब जिसका बहुत जादा होता है वह है ग्लुकोज और फ्रक्टोज तो यहां पर हम देखेंगे ग्लुकोज और फ्रक्टोज को तो हम ग्लुकोज के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने देखा था ग्लुकोज में क्या उसकी स्ट्रक्चर देखी थी सबसे पहले हमने कि कैसे सरचन यानि कि उसकी कैसे structure होती है on the स्ट्रक्चर हम देख चुके हैं कैसी होती है इसके लाब हम उसमें म्यूटा रोटेशन जितने भी मोनोसेकराइट्स हैं माल्टोज है लेक्टोज है इन सभी के अंदर म्यूटा रोटेशन परिवर्ति गुर्णन पाया जाता है यानि कि क्या होता है समय के साथ यह कुछ भी ह हो सकता है ग्लुकोज हो सकता है फ्रक्टोज हो हो सकता है कोई और मोनोसेकराइट हो या कोई और डाइसेकराइट हो तो यह सभी क्या प्रिवर्त बी मैं को गुमा को इते हैं लुटोस का निर्माड़ लुटोस करते हैं कुछ सा होता है लेकिन तो नेचयरल प्रकृती से मिलता है वह ग्लूकोज कौन सा होता है डी ग्लुकोज हाला कि हम लैव मेंल्गुकोज कर सकते हैं तो कैसे करते हैं इसकी सिंथेसिस एक तो तरीका है स्टार्च से एक तो निर्मान कर सकते हैं स्टार्च से स्टार्च का फॉर्मुला क्या होता है C5 लास्ट तेम निखाए था आपको स्टार्च का फॉर्मुला क्या होता है स्टार्च का फॉर्मुला होता है C6 C6H10O5 क्या होता है यहाद है न oligosaccharides बताई थे यह जो oligosaccharides होते हैं यह monosaccharides की बहुत सारी unit के किस से बनते हैं जुडने से बनते हैं और वहाँ पर मैंने यह reaction लिखाया भी था कि glucose कैसे बनेगा उसका reverse भी लिखाया था और यहां से glucose की formation भी बताई थी तो यहां पर N molecules हैं C6H10O5 तो मैं इसकी रेक्शन NH2O से कराऊंगी तो मुझे क्या मिलेगा मुझे N molecules मिलेंगे किसके C6H12O6 जोगी क्या है हिमारा glucose है ठीक है तो एक तो तरीका यह है स्टार्च से बना सकती हूं दूसरा तरीका क्या है दूसरा तरीका है कि मैं इसका निर्मान करूं किस से सुक्रोज से करूं सुक्रोज सुक्रोज क्या है शुगर है आप जानते हो कौन सी सुक्रोज के बारे में डाई से करॉां जानि पहले लेक्चर में देखो डाई करा करें ले overcoming कर्थे noticed lol इसकी Под紹ma करांगी मैं इसकीरियक्शन करांगी से च्टियर नहीं होती है दाईघ्र होती है हम ज़रुरत पढके हैं यहां पर कैटलाइस करने के लिएक्शन को लेते हैं यहां पर नलप Chis एह समील हमें एकक अमल आये टल चोड़न ही यह तो है C ylb ले सकते हैं यहां तो फिर हम दाइल्यूट H2SO4 भी ले सकते हैं तो क्या बने गए यहां पर 2C6H12O6 बनेंगे क्या बनेगा यहाँ पर दो मॉलिक्यूल बनेंगे C6, S12, O6 ग्लूकोस के तो इसको बनाना बहुत आसान है रियक्शन बहुत इजी है यही रियक्शन से जिनसे हम किसका निर्वाण कर सकते हैं ग्लूकोस का एक्चुल में यह रियक्शन क्या है जल अपगटन रियक्शन है ड लेकिन मोनो तो सेकराइट वन्ते यानि क्या बंते हैं यानि सोरी क्रीव पॉली सेकराइटस बंते हैं ओल्यूकोस का भी मिल सकता है यह तो हम आगे रेक्शन कर सकते हैं कैसे करेंगे वह मागे देखेंगे ट्राइब किया जलब घटन किया वहां से ग्लूकोस का निर्माण किया तो अब इसके गुण देखते हैं सबसे पहले इसके क्या देखें ग्लूकोस को हम देखकर कैसे पैचाने कि यह ग्लूकोस है बहुत एक गुण देखते हैं सबसे पहले बहुत एक गुण मतलब कि हमें रियक्शन ना करना पड़े बिना रियक्शन की हम कुछ ऐसी प्रॉपरिटीज होती हैं जिनको देखकर हम बता सकें एक अंदादा लगा सकें कि यह क्या हो सकता है तो अगर हम देखें के वल बहुत इन उदेख करें अगरे कैसा दिखाई में देता है यह सफेध का लरका होगा स्वेथ होता है और का स्वेथ क्रिस्टिल् Вторिंट few माधार्ध है यानि अभर केबल देखें ग्लुकोस को तो हमें कैसा दिखाई देगा वाइट क्रिस्टलाइन क्रिस्टल जैसा होगा थोस पदार्त है क्रिस्टली है तो थोस ही होगा तो वाइट क्रिस्टलाइन थोस पदार्त है दूसरा हम क्या कर सकते हैं उसे चक्कर देख सकते हैं तो चक्कर देखे सकते कि ग्लूकोज हो सकता है फिर क्या देखेंगे फिर देखेंगे जल में गोल का तो जल में क्या होगा जल में गोलेंगे तो अब ले फिर हो गोल कर देख सकते हैं अगर जल में गोला तो मान सकते हैं यह क्या हो सकता ग्लूकोज हो सकता ऑर इन्व लेटिंग कितना होता है तो इसका melting point जो होता है वो कितना होता है इसका melting point कितना होता है 146 146 degree centigrade होता है उधा क्या कर सकते हम इसके melting point निकाले कि मैलिटिंग point देखें कैसे निकाले melting point के लिए experiment लगता है ठीक है वहां से देखें अगर मेल्टिंग पॉइंट 146 मिला तो कंफॉर्म होजएगा कि यह ग्लॉकोज है क्योंकि मैल्टिंग पॉइंट्ष पता हो नौलेज हो कि मेल्टिंग पॉइंट किसका होता है तो हम जब लेके अंदर कार्वनी क्योगिकों का परेक्षिंड करते हैं तो वहां पर हम क्या देखते हैं, melting points जरूर निकालते हैं, क्योंकि अगर हम melting point निकालने हैं, तो फिर हमको chemical reaction की जरूरत नहीं पढ़ते हैं, melting point टेक कर भी बता सकते हैं, हालांकि उस चीज को confirm करने के लिए, पता तो हमको melting points से चल जाता है, लेकिन उस चीज को confirm करने के लिए, कि यह सच में glucose है या नहीं, तो हम कुछ reactions कराते हैं, जो केवल वही पदार देता है, यहां से तो हमको एक अंदाफ हो गया, हाँ, यह glucose हो सकता है, इसका melting point 146 है, glucose का melting point कितना होता है, 146 होता है, तो एक अंदाफ हो गया glucose, अब आप जो आगे chemical reaction करोगे, अब ऐसे तो reaction thousands of होती है, यानि कि हजारो reaction है, अब हमें पता ही नहीं है, कि हमें कौन सी reaction लगानी है, तो फिर हम तो reaction करते ही जाएंगे, करते ही जाएंगे, कभी पता ही नहीं लगा पाएंगे, तो अब हम जो reaction करेंगे, chemical reaction, वो glucose की करेंगे, तो यह confirmative testing लेब के अंदर होते हैं, जब आप practicals पगेरा करते हैं, तो यह तो इसके कुछ बहुत ही गुण है, जिने देखकर हम पता लगा सकते ही, glucose है, अब इसके हम क्या देखेंगे, यह रसाईन तो अब हम क्या देखेंगे, रसाईनिक गुण देखेंगे, chemical properties, क्या-क्या reactions देता है, glucose, तो अब देखते हैं, रसाईनिक गुण क्या-क्या reactions देगा, ग्लूकोस के हमने कही सारे structure देखेंगे, इसके structure वेल्ट होते हैं, मतलब एक open chain structure देखा, खुली श्रंकला वाला structure, एक में हमने close chain structure देखा, जिसमें इसके alpha और beta foam होती है, तो इसके reactions पर तो effect पड़े गाई, तो पहले हम उन reactions को लेकर चलेंगे, जो open chain structure द्वारा दिये जात करते हैं कि ग्लूकोस का कैसा structure होता है open chain, पहले उन reactions को देखेंगे, फिर बाद में देखेंगे cyclic वाले reactions, तो हम अगर ग्लूकोस को देखें, यह है हमारा D-glूकोस, अगर आम इसमें देखें गौर से, तो आपको दो तरह के functional group दिख रहे होंगे, इसमें, एक तो यह है, aldehydig functional group, aldehydig functional group और यह है, यह वाला और यह तीन, यह क्या है, यह alcoholic functional group है, तो इसमें दो तरह के kriyatmak समू है, एक aldehydig समू है, और एक है hydroxyl समू, इसका मतलब, यह aldehydig समू है, तो aldehyde वाली reaction इनको देनी चाहिए, जो reaction aldehyde देते हैं, और अगर hydroxyl समू है, तो इनको वो reactions भी देनी चाहिए, यह जो hydroxyl समू द्वारा दी जाती है, तो हम देखेंगे बारी बारी कि कौन सी कौन सी reaction यह देते हैं, तो सबसे पहले हम शुरुआत उपर से करेंगे, यानि aldehydig समू से, तो देखेंगे, अगर इनमे aldehydig समू है, यानि open chain में है, और इनकी पास aldehydig समू है, ओपन चेन में ही रहता है, aldehydig समू, जब यह close बन जाती है, वो क्या बन जाता है, तो देखते हैं, वो कौन-कौन सी reactions होती है, तो सबसे पहले जो हम reaction देखे जाएंगे, वो किसकी बज़ए से होंगे, कार्बोनिल समू की अभिक्रिया हैं, एल्ड हैड क्या है, एक कार्बोनिल समू है, तो सबसे पहले हम देखेंगे, वो अभिक्रिया है जो कार्बोनिल समू की बज़े से होती है, तो यहां पर हम सबसे पहले देखेंगे, कार्बोनिल समू के कारण अभिक्रिया है, वो कौन-क हम इस तरीके से लिखे हैं glucose को CHO और इसको हम ऐसे लिख लें CHOH का whole 4 CH2OH इस तरीके से लिख रहे हैं क्योंकि अभी हम को हाइड्रोक्सिल ग्रूप का कोई reaction नहीं करना हम कौन से देख रहे हैं तो हम इसको खुलकर लिखने की ज़रूत नहीं है ऐसे भी हम लिख सकते हैं ठीक है ऐसे भी हम लिख सकते हैं तो इसकी reaction में किस से कराओं एक बहुत ही फेमस रिएक्शन है इसकी reaction में कराओं HCN के साथ किसके साथ कराओं HCN HCN क्या है hydrogen cyanide क्या है HCN hydrogen cyanide तो यहाँ पर एक reaction होगी क्या reaction होगी यह 하ल समूब तो यह है उसे क्या बहलए यह में जैगा और यहां पर क्या बनगया यह बने गया Алекс नियसे क्या Cyanide इस पर जाकर जुड़ गया तो यह क्या है पहले हम क्या लेकर चले थे लेकर क्या चले थे ग्लूकोज साइनाड जुड़ गया तो इसको बोलेंगे साइनो हाइडरीन क्या बन गया यह ग्लूकोज साइनो हाइडरीन किसका निर्माण हुआ यहां पर साइनो हाइडरीन का निर्माण हुआ है C n- माइनस ने हमका पर किस की तऱा कारे कर रहा है Nucleophile की तरह कारे कर रहा है तो यह जो oxygen है, यह yplayer, यह सा केंद्र, जहां पर इलएक्टरोफिलीज्वी सेंटर है, यह चयुनOM पर है टो यह पर जैसे ही कार्वन पर addyač करेंगा, CN- तो क्या होगा? यह bond तूटकर कहां जाएगा oxygen पर यह bond कहां जाएगा oxygen पर तो oxygen पर कैसा आविश आएगा रिनात्माग तो oxygen क्या करेगा यहां से H plus ले लेगा और CN minus ने तो attack किया ही है तो हमको क्या मिल जाएगा finally glucose sinohydrin मिल जाएगा तो एक reaction तो यह है यह क्या है पहली reaction जो कि क्या है HCN के साथ अभिक्रिया यहां पर लिख सकते हैं glucose HCN के साथ अभिक्रिया कर क्या बनाता है sinohydrin का निर्माण करता है ठीक है sinohydrin दूसरी reaction देखते हैं हम इसकी ठीक है अब हम किस से reaction कराएंगे इसकी अब हम reaction कराएंगे इसकी NH2OH के साथ hydroxyl amine के साथ किसके साथ reaction कराएंगे hydroxyl amine hydroxyl amine क्या होती है hydroxyl amine होती है NH2 या फिर मैं इसको ऐसे बनाओ चलिए ऐसे बना दी तो NH2OH यह क्या है हमारी NH2OH hydroxyl amine है है ऐसे लिख क्यों ज्यादा बैटर दाएगा जब संजाओंगे तो हाइड्रोक्सिल amine इसका नाम क्या है यह है हाइड्रोक्सिल amine amine है अगर तुमको यह दिख रहा हो रियक्शन होती है इसकी वैसे मैं बताऊंगी रियक्शन कैसे होती मेकेनिसम दिखाऊंगी वेकिन अगर शौड में देखूं तो नाइट्रोजन पर दो हाइड्रोजन जुड़ेगा और कार्वनिल पर क्या है oxygen तो यहां से क्या बाह बाहर निकल जाता है क्या हो गया है एच्टू बाहर निकल गया और क्या बन जाएगा कार्वन के डवल बॉन्ड से जुड़ जाएगा एण वह जुड़ जुड़ जाएगा यहां पर एच बाकि सब कुछ वैसा ही रहेगा स्वाइच वह का फोल पॉर्स है और शी एच टू यहुड़ जुड़गा डवल गॉंड एण-ओ-दव्ल यह को सम्मौ होता है विसी के वोलते हैं और पल od गौ से इसा पर बते हैं है यह बन गया ग्लुकोस ऑग्जाइम जाएल यह फिर हंदी में तुम बोलते हो ईकश क्या बन गया ग्लुकोज जुभश कैंने देख्यां मैं युफ यूपर वाला मिटा देती हो है है I am come teach हम देख्यां यह कैसे होता है स्टु जू कैसे बाहर निकला तो पूरा लेकर केवल इतना जितने पर हमने रियक्शन किया है उतना ले लेते हैं यह हमारे पाद यह पूरा गुरुप है इसको मैंने आर माल लिया जो बाकी बचा हुआ गुरुप है इसको क्या माल लिया मैंने यह जो गुरुप है इसको क्या माल लिया मैंने आर माल लिया तो यह आर दो पोलर होता है यह डेल्टा माइनस डेल्टा प्लस और्टसेजिन क्या करता है इलेक्ट्रोनों को अपनी तरफ आकर्शित करता है तो यह पर क्या हो गाइंग यह अपर यह देगाा हाई Anda bath सिट माइनास और यहां पर ने अचाय और मैंस्का ऐसे लिए एक और उNew एच 협वon बनाए ना हे ना टैंपिंश बनााता ही नहीं कर और थ्रीफट हो जाएगा यहां पर पर माइंट हत और यह से लिख दो है कि ऐसे बना हुए औक्सिजन के पास यहां से एक और लेगा तो क्या बनाएगा आएच तू फॉघुटिटिव अब औट सिजन ने यह पर क्या हुआ औप यह प्रोटोन ने में यह नेगीटिजन प्रोटोन नहीं पर पिंगु नेगीटिज़ इसे वह यहां प्रोटोन जानते होंगे अपने पहले भी र्यक्षिंज किऊंगी, जैसे ही oxygen पर positive charge आता है, तो यह बहुत unstable हो जाता है, क्यों हो जाता है वैं, क्योंकि oxygen क्या है, विद्ध्यृत्रिनात्म Act तत्ब होते हैं, बिद्ध्यूत्रिनात्म Act तत्ब होते हैं, और वो क्या करते हैं, इलेक्ट् तो और यह तो चाहता है यह पर चाहता है तो किया हो गया अनिस्टेबल तो रुके गातो नहीं तो जैसे फिर ना-इस्ट्रोजन स्टाइब पर आएगा carbon पर कारवन पर नीए यहां पर आएगा और एच तुओ क्या करेगा बाहर निकल जाएगा एच टूओ क्या होगा एच टूओ जो बाहर निकल गया जैसी अस्तों बाहर निकला उसका ऑक्सिजन का पॉजिटिव चार्ड खतम होगे क्या अब तो ऑक्सिजन के साथ 2 वहां पर तो तीन वन रहेते अनिस्टेबल सा तो अब एस्टेबल हो गया और बचा क्या एंड इसी सोरी आरसी डावल बॉंड और और यही क्या होता है और जाइन तो इस तरीके से जो अग्जाइम है उसकी formation होती है इस तरीके से oxygen बनता है ठीक है? आगे reactions देखते हैं note कर लीजे समय में आगई होगी हमने दो reaction देख ली ठीक है? अब हम अगली reaction देखते हैं अगर यहाँ पर यह है तीसरी reaction देखते हैं यह है यह group मौजूद है यह group मौजूद है तो यह तो कार्बोनिल समूँ है क्या है? कार्बोनिल समूँ है है और कारबोनिल समु का तो हम अपचयन करा सकते हैं अगर इसका अपचयन होगा तो क्या बनेगा कारबोनिल समु का जब हम अपचयन कराते हैं तो उससे क्या बनता है एल्कोहॉल और अगर हम एल्कोहॉल का ओक्सीकरंड कराते हैं तो क्या बनता है एल्डिहाइड तो इसका अप्चेन कराएंगे अप्चेन के लिए क्या करना पड़ेगा कोई अप्चायक यूज करना पड़ेगा ऐसा रियेजंट यूज करना पड़ेगा यह अपचाय को और अपचयन के लिए हम क्या क्या यूज करते हैं हम हाइड्रोजन करते हैं यानि कि हाइड्रोजन का योग करते हैं किसी धातू उत्प्रेरक की उपस्थिती में यानि कि जिसको बोलते हम उत्प्रेर की हाइड्रोजनी करन्ट यान किसी धातू की उपस्थित है मैं हाइड्रोजन का एडिशन कराया जाता है कारबोनिल सम्हूँ पर इन스럽 में हाइड्रोजन का एड कि ले निकेल भी लकते लिए है और कौन सा रिएजंट यूज करते हैं हम रिडक्शन के लिए यह भी यूज कर सकते हैं सोबीयम कि स्केस की प्रिजन्स में कि सोबीयम किसके इन एलकोहॉल सोबीयम इन ऐलकॉहॉलेम के अंदर सोबीयम का यूज Radiate Water भी तुम लोगा ने पढ़ी होगी सेकन्डियर में पढ़ी होगी करते हैं ते नियुक्त करते हैं और क Арवन समूं को किसके कर दिते चरणो कर देते हैं अ फिल्प hm एन्ड़Regalined कर देते हैं इनका मेंका हापने पड़ा होगा सेकन्ड एर्सक्र देखेंगे ब्लांक रियक्शन और एक वो होती है तो रहा है अपचयन हो रहा है यह रियक्शन बाद में देखेंगे आगे आप कार्वॉन समु देखेंगे जब आप कारगोनिल समु पढ़े होंगे साइध पढ़े होंगे आप लोगों ने स्टेकिंड इर में तो यह जरूर पढ़े होंगे इनके मेकानिजम या सब्सक्राइब छीघिना या फिर हम हाईड्राइड ट्रांसफर रियूजन ऐसे आभी कर्म को का यूज करें है जो हाईड्राइड इनको तो पढ़ाई होगा ना लीधियम ja या कि यूज लीथियम हीड्राइड को यूज करते हैं है क्योंकि यह लीथियम है यह बहुत रियक्टिव होता है इतना ज्यादा रियक्टिव और यह बहुत लो तेमपरेचर पर वर्क करता है तो क्या होता है जरासी भी नमी हुई तो इसमें क्या हो जाता हैillon हो जाता है इतना जादा रिक्टिव सिर्फष क्रेition के कहां से बिस्प्रोंद करते हैं तो यहाँ पर इसके साथ कोई भी पोलर पोलर सॉल्वेंट का मतलब एक ऐसा विलायक नहीं लेते जिसमें हाइड्रोजन मौझूद हो एक्टिव हाइड्रोजन मतलब जो की एच प्लस दे सकते हूं जैसे पानी रहा वह एच प्लस देता है यहां पर ओएच यह भी एक एसेडिक बेहवियर देता है ओएच ग्रुप क कि लीथियम-e-aluminium hydride क्या करता है eldehyde यानि कार्बोनिल समू को एलकोहल में चेंज कर देता है तो हम क्या यूज़ कर सकते हैं sodium boroh hydride का यूज़ कर सकते हैं और भी hydride transfer reagent उनका यूज़ कर सकते हैं तो यहांपर क्या होगा यह किट्वन समू है किसमें चेंज हो जाएगा ch और यह बन जाएगा CH CHOH का होल फोर और यहां पर CH2 OH मैं उम्मीद कर रहे हूं मेकेनिजम तुम लोग को पता होगा कि यह रिडक्शन कैसे होता है ना पता है नहीं पता हो जिन बच्चों को मैं के लिए जल्ली से बता देते हूं कि यहां पर मेकेनिजम कैसा होता है अलग-अल एच्टू इन प्रेजेंस ऑफ निकेल या कोई भी मैटल तो यह रियक्शन जो होता है यह रैडिकल के थ्रू होता है यहां पर क्या बनता है रैडिकल बनता है यानि कि यह जो आर ग्रूप है यह भी तूट जाएगा यह जो बॉंड है ऑक्सीजन यह से लिखो थोड़ा सा है तो यह क्या कर देगा इसन पर एक रैडिकल रनेगा कर बनेंगा company यह आपर Sansने कर देजिक च्टू है यहां से भी रीडिकल बनता है यह पर तो डो एच राइडिकल बनेंगे एच रैडिकल तो इसकी साथ कंबाइन रिएक रैडिकल ुग हो यह जाएगा और एक रैइच लिया है तो इस के साथ क्या होगा कि यह है यह लिए雨 लिया आधर लिक्विद अमोनिया का periodic है अकला के साथ हम लिक्विड अमॉनिया सॉल्ड़ कि दरबल ले सकते हैं तो क्या होगा सोडियम मेटल है मेटल क्या करता तरल इलक्ट्रोण देता यह उनात्रों देगा तुधर यह यह बनाएगा यह बनाएगा radical N9, O-icarbon per radical, यहाँ H है, क्या बनाएगा radical N9, यहाँ इसे बोलते हैं हम ketyl radical, क्या बनता है यहाँ पर ketyl radical, और इससे दूसरा नाम क्या है radical N9, radical भी है और N9 भी है, तो इसे क्या और क्या बोलते हैं है Video N9, क्या बना है हमारे पास हमारे पास बना है रेडिकल एन आएन बना है ठीक है अब आगे देखें क्या होगा हमारे पास यह है C2H5 एलकोहल और हम मैंने अभी जस्ट बोला था कि यह जो ऑक्सीजन और हाइडोजन का बॉंड है यह पोलर होता है अगर आपने सेकेंड नियर में अलकोहल पढ़ा हो तो आपने देखा होगा दो तरह की रियक्शन देते हैं अलकोहल जिसमें एक तो ऑक्सीजन और एक और सोडियम होगा यह यह से दूसरा ев्लेक्ट्रों आ यह पहले था दूसरा एलेक्ट्रों और पर क्या आगया negative यह नेगिट्पeeee यह क्या करेगा यहां से, प्रोटॉन ले लेगा, तो यह हो जाएगा, आर, ओ, एच, और यहां पर क्या जाएगा, एच, ठीक है, सॉरी, आ, इसने तो इससे ले लिया, एक हैस तो मौझूद था, ओ माइनस, यह ओ माइनस क्या करेगा, और भी तो मॉलिक्यूल होंगे, C2H5OH क सिर्फ एक ही तो मॉलिक्यूल नहीं होगा, C2H5OH का, और भी मॉलिक्यूल होंगे, तो यहां से यह प्रोटॉन ले लेगा, और क्या बना लेगा, RCH2OH, इस तरीके से मेकेनिसम होती है, तो यह बनाता है, फ्री रेडिकल, अगर यह वाला रिडूसिंग एजंट ले रहे हैं तीसरी रेक्शन देखें, यह है हमारे पास, यह लिया है, हमने सोडियम बोरो हाइड्राइड इन, इसके साथ यहां तो M-E-O-H लेते हैं यहां E-T-O-H, यानि कि जब भी सोडियम बोरो हाइडर यूज़ करते हैं, तो इसके साथ कोई ना कोई पोलर सॉल्वेंट हम लेते हैं, वी बियothyम बोरो हाइड़ बहुत कम है तो इसके रेक्टविटी को इनहेंस करने के लिए, प्रोटान के लिए यह भी कि यूज़ होता है, मिथाल अलकोहल यां मिथाइलल ये यह होता है, यहां पर ब्ह यह होता है, रियक्षिन तो यहां से होगा, सोडियम सक कोई लेना देना नहीं है, रियक्षिन तो यहां से होगा, क्या होगा, बोरोन पर नेगेटिब चार्ज है, है ना, यह नेगेटिब चार्ज रियल चार्ज नहीं होता, यह क्या है, केवाल एक फॉर्मल चार्ज है, क्या है, केवाल किसके पास कोई बहुत जाद ही लेक्डरों डेंसिटी नहीं के बाल एक क्वोर्मल चार्ज दिखावा है निकि कोई गरिब इनसान है बहुत गरिब और उसके पास थोड़े से पैसे आजाएं तो क्या गया ऊकुत है कॉण आदिक वाला बस यही है इसके साथ कि यह दिखावा कर रहा है मेरे पास तो बहुत इलेक्ट्रों डेंसिटी है और इस दिखावे दिखावे में क्या करता है यह जो H- मायनस को क्या बोलती है है dobrze कि क्या देता है है तो हय माईनस क्या करेगा अपने पूरे लेक्ट्रों लेकर यहां आटेक करेगा यह उपर जाएंगा तो यह बनाएगा यह बनाएगा-इस्यो म्हाइनस और यह अपर क्या है अटेक किऑ एक हैं मौझूद ये जैसे है ضय माइनस देगा य क्या बन जाएग बीएच फिर सदी अब आप ने लेकर सब्सक्राइब लेकिन पर द्था इसके साथ वांढ बना लएगा ещё के बाद यह क्या करेगा आप एसे क्या करेगा दूसरे एल्कुहाल का रेदक्शन करेगा दूसरे मॉलिकुल का करें कि इसके पास चार हईडूइल हैं तो चार pe अय्डुू का लेगा और क्या बन झाएगा यह बन उतले हैं इस तरीक है से चे wenn था सकते हैं किसमें एल्कॉस हो गया और यह जो बनाए इसको क्या बोलते हैं जानते हैं यह भी तो कुछ बनाए इसका भी तो कुछ नाम होगा यह जो बनाए को बोलते हैं सौर्बिटॉल क्या बन गया यह ग्लूकोस से किसका निर्मान हो गया सौर्बिटॉल का निर्मान हो गया यह जो बनाए से क्या बोलते हैं हम इसे बोलते हैं हम सौर्बिटॉल क्या है सौर्बिटॉल और देखते हैं क्या क्या रियक्शन देता है प्रकोटिये अजिए अप चैन कर आया ठीक है इस एक्सेटन एक्ष्चन में क्या कर आया अप चैन अप चैन कर आया तो एलकोहौल बन गया लेकिन अफिक प्रूंग ही तो है क्या है एलडिहएड ही तो है और एलडिहायड तो आगे भी Oxy 살ू सकती है ऐसा तो नहीं कि यहीं पर आकर oxycrone रुप जाएगा यहां से आगे कोई बढ़ेगा ही नहीं वहीं यह आगे भी oxycrone हो सकते हैं और क्या बना सकते हैं आर-C-O-O-H कार्बोगजिलिक एसेड तो अगर कोई aldehyde है उसका आगे भी oxycrone कर सकते हैं कार्बोगजिलिक एसेड बना सकते हैं तो ग्लूकोज में भी तो aldehyde इक सम्मू होता है तो क्या उसका भी हम oxycrone कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं तो अगली reaction हम देखेंगे यह जो reaction थी यह अब चायन कौनसी reaction थी अब चायन अब हम देखेंगे oxycrone तो यह group है aldehyde group है अगर घ्लूकोज में है है तो इसका क्या हो सकता है इसका oxygen हो सकता है बिल्कुल होना चाहिए लेकिन नियाऊं पर फ्रावल दो तरेकिसे कर सकते हैं इस का मुख्रावान औक्षिकार को से भी कर सकते हैं और वूल औक्षिकार को से और और सकते हैं दोर्बल मतलब माइड्ड ऑक्षिडाईजंग एजेंट जो बहुत जादा प्रबल ना हों जैसे कि एक हम यूस करते हैं ब्रोमीन वाटर ब्रोमीन वाटर किसका काम करता है यह क्या है इक mild oxidizing agent है ओक्सिकारक है लेकिन एक दुरबल कैसा ओक्सिकारक है दुरबल तो जब हम ब्रोमीन इन एस्टू यानि ब्रोमीन वाटर लेते हैं इसको क्या बोलते हैं हम ब्रोमीन वाटर तो क्या करता है Mild Oxidizing agent है तो क्या कर सकता है अच्छे तो मैंने ऐसा क्यों बोला कि हम तो तरीके से ले सकते हैं Mild और एक Strong क्योंकि यहाँ पर तुमको दिख रहा होगा अगर हम Oxidine करा रहे हैं तो केवल Eldehyde का Oxidine होगा क्या एलकोहल का Oxidine नहीं होगा अलकोहल भी तो Oxidine हो सकते हैं यहां फिर Carboczylic Amlou बना सकते हैं ज्यादा प्रवल Oxidizing agent ले लिया तो सीधे क्या बनाएंगे Carboczylic हम लोग बनाएंगे जो 2 degree वाले होंगे वो Ketone बनाएंगे तो इनका भी Oxidine हो सकता है लेकिन हमें इन सबका Oxidine नहीं कराना यानि कि एक ऐसा रियेजेंट यूज करना है जो इनको Oxidine ना करे केवल इस समू को यह जो Eldehydic समू है केवल इसी पर reaction करे इसी को Oxidine करे त हमको क्या मिलेगा यह जो Eldehydic समू है यह चेंज हो जाएगा यह किसमें हो जाएगा COOH में बाकि कहा है का होलव फोर CH2OH जो हमारा यहाईटिक समू था वो किसमें चेंज हो गया हमारा यह जो ऑपडिक समू था वो जढेंज हो गया Acidic समूव में LDHID का Oxygen हो गया किसमें? Acid में, Carboglic Amlum क्या लिया था हमने? Glucose अब यह क्या बन गया? Acid तो इसका क्या नाम है? इसका भी कुछ नाम होगा इसका नाम है Gluconic Acid क्या नाम है इसका? इसका नाम है Gluconic Acid क्या बनाए यह? Gluconic Acid बन गया. चलो अगर हम mild ना लें, कोई strong ले लें, तो फिर क्या होगा? देखते हैं आगे क्या होगा? अगर हमने कोई strong oxidizing agent लिया है तो पहले हम इसके साथ हम लिख सकते हैं कि Glucose जो होता है Glucose का Oxygen Fast होता है Fast मतलब तेज होता है बहुत तुरंट जल्दी, बहुत जल्दी oxidize होता है तो Glucose का Oxygen fast होता है इसलिए यह इसलिए यह दुर्वल दुर्वल Oxygen Oxygen के साथ भी अभिक्रिया कर लेता है ठीक है? यह तो तावे जब कोई mild oxidizing agent लिया अगर कोई strong ले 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 लेंगे तो क्या हो जाएगा? अगर हम strong ले लिया Oxygen करें नहीं तो करा रहे है पहले तो mild से कराया लेकिन अगर mild की जगह कोई strong ले लिया तो यह तो mild था मैं यहीं change कर देती हूँ आप तो अलग से लिखना पहले ही नोट कर लिया होगा नहीं यह बटा देती हूँ ठीक है? देखते हैं क्या product बनता है अगर पोई strong oxidizing agent ले लिया इसको oxidize कर रही हूँ जैसे कि HNO3 HNO3 ले लिया और HNO3 कम जानते है HNO3 क्या है इक oxykarak है और वो भी कैसा प्रवल oxykarak है कैसा oxykarak है यह प्रवल oxykarak है और जो प्रवल oxykarak है तो फिर यह केवल aldehyde कोई नहीं alcoholic समू को भी oxykarat कर देगा यानिकि यह तो acid में change हो गाई साथ में यह भी oxidizing agent लेंगे तो aldehyde क समू और alcoholic समू दोनों का ही oxykarak हो जाएगा लेकिन अगर mild लेंगे दुरवल लेंगे तो केवल aldehyde क समू का oxykarak होगा अब यह क्या बन गया यह इसका नाम भी तो कुछ होगा ना यह जो COS दबल वाला यह जो molecule बना इसका क्या नाम है इसका नाम है glucose sacric acid क्या बना glucose sacric acid glucose sacric acid तो बाकी की reaction हम अगले lecture में देखेंगे अभी यही पर खत्म करते हैं इस lecture को अगले lecture में देखेंगे कुछ और reactions के साथ glucose की कैसे reaction करता है अभी तो hydroxyzum के साथ reactions बाकी है अभी तो बहुत सारी reactions बाकी है उनको देखेंगे हम आगे इसको यही end करते हैं लेक्चर को thank you